Welcome to all of you at your own channel Book Hive Educators. As you know, I am Vikas Srivastav, the teacher of English. Guys, आज का जो टॉपिक है that is going to be very very important for your examination because हम क्या करते हैं कि कई बार ग्रामर में हम इतना मशगूल हो जाते हैं कि बाकी की चीज़ों को हम भूल जाते हैं। बाकी की चीज़ों को बिल्कुल भी भूलना नहीं है। रीज़न ये क्योंकि आप देखते हो क्लोज टेस्ट भी आते हैं आपके पेपर में, फिलअप द ब्लैंक्स भी आते हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, बहुत सारी चीज़ें आते हैं आपके पेपर में। और अभी जो रिसेंट डेज़ में देखा गया है पिछले कुछ सालों से कि CONFUSING WORDS भी काफ़ी सारे आने लगे हैं। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको CONFUSING WORDS की पूरी की पूरी लिस्ट दे दूँ और साथ ही साथ मैं आपको समझाता भी रहूँ। और आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हर एक वर्ड पर आप अपने तरफ से एक सेंटेंस ज़रूर फॉर्म करो। और मैं चाहूँगा कि आप कमेंट बॉक्स में अपने जो भी सेंटेंसेस फॉर्म किया है वो ज़रूर शेयर करो। अगर कहीं पे कोई भी कमी हो चाहे कुछ हो तो definitely I am just sitting here to correct all those questions, all those sentences. Guys, तो ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर वीडियो अच्छी लगती है तो आप इसे प्लीज़ शेयर करें और लाइक करें, कमेंट करें। और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बेल आइकन जरूर दबाएँ सो that हमारी वीडियो की हर एक नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो गाइज आज की जो क्लास है that is CONFUSING word. CONFUSING word में सबसे पहला वर्ड मैं आपको बताना चाहता हूं, यहाँ पर ध्यान से देखना, accept, A double C E P T, और एक होता है E X C E P T. Accept का मतलब होता है रिसीव। जैसे मैं कहूँ कि आपने जो भी सजेशन दिया आई एक्सेप्ट इट, आपने जो भी चीज़ें ऑफर की है मुझे, मैं उसे एक्सेप्ट करता हूँ, उसे मैं प्राप्त करता हूँ, उसे मैं रिसीव करता हूँ, then that is called accept. Pronunciation में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बहुत माइन्यूट डिफरेंस है। Accept, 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 accept. Accept कहते हो तो रिसीव हो गया, और एक्सेप्ट कहते हो यानी कि लीव आउट, किसी चीज को छोड़कर। जैसे मैं कहूं कि मैं वहां पर जाऊंगा एक्सेप्ट हिम, उसे छोड़कर, यानी कि to accept is to agree to something और टू रिसीव समथिंग विलिंगली। अपनी इच्छा से किसी चीज को जब आप रिसीव करते हो, उसको अगर अपनी इच्छा से किसी चीज को प्राप्त करते हो, then that is called accept. और एक्सेप्ट का मतलब होता है कि किसी चीज को छोड़ करके। से for example if I से कि मैंने एक बाइक खरीदी कार को छोड़ करके, यानी कि मैंने कार नहीं खरीदी, I bought a bike except a car, मतलब कार को मैंने छोड़ दिया, लीव आउट कर दिया। तो this is the basic difference between accept and except. Guys I hope आपको समझ आ रहा होगा। कोई भी डाउट हो बच्चों प्लीज आप अपना जो भी डाउट है कमेंट बॉक्स में जरूर आप डालें। To accept is to exclude और ओमिट। मैंने वही बताया कि टू एक्सेप्ट का मतलब होता है किसी चीज को ओमिट कर देना, हटा देना, उसे नहीं चाहिए। उसने एक घर खरीदा, उसने एक घर खरीदा गाड़ी को छोड़ करके, he bought a house except a car. So this would be the right. अगर आप इसे डे टू डे लाइफ में यूज भी करोगे then it's also gonna be very useful for you guys. So the next word is एसएस और एक्सेस। एसएस का मतलब होता है अप्रोच होना। से फॉर एग्जांपल किसी की अगर बाइक चोरी हो जाती है, मैं कहूँगी मैं अपनी बाइक का तो पता एक दिन में लगा लूंगा क्योंकि मेरी तो एक्सेस है, मेरी एसेस है इस डिस्ट्रिक्ट के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास, इस स्टेट के चीफ मिनिस्टर के पास मेरी एसेस है, मतलब मेरी पहुंच है, अप्रोच होना। और एक्सेस का मतलब होता है कि something that is more than required, जो आपकी रिक्वायरमेंट है उससे कहीं ज़्यादा हो जाए। जैसे टू मच, हम कहते हैं कि पानी ना बहुत ज़्यादा था, excessive water, excess water, excess blood flow. यानी कि आपको ये याद रखना होगा कि दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या है और दोनों की स्पेलिंग में डिफरेंस क्या है। ये फिल अप द ब्लैंक्स में अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्लोज टेस्ट में पूछे जाते हैं। जनरली ये पार्ट ऐसा होता है जो आपके सिलेबस में कहीं ना कहीं मिसिंग होता है, और अगर कई बार क्या होता है कि मिसिंग नहीं भी होता है तो दो चार दस वर्ड बता दिए जाते हैं। बट मैं आपके सामने ये लेकर के आया हूँ अल्फ़ाबेटिकली, और मैं आपको देखना नंबर ऑफ वर्ड्स दूंगा ताकि आप अगर आप पेपर में बैठो तो आप बिल्कुल ऐसे होता है ना कि हर चीज़ों से लैस होकर के बैठना है आपको, हर चीज़ों से तैयार होकर के बैठना है। सो दैट आने दो question, we are just sitting here to answer to each and every question, we don't fear, हम डरते नहीं हैं। आप क्वेश्चन तो दो, we are just sitting to access each and every question. देखो एक है ऑल टुगेदर, एक है ऑल टुगेदर। बच्चों ध्यान रखना, एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, थोड़ा सा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पर देखना ए एल है और यहाँ पर है ए डबल एल, यानी कि ये है सेपरेट है, ये यहाँ पर स्पेस है। जब आप ऑल टुगेदर का मतलब कहते हो तो क्या होता है ये इंटायरली, मतलब पूरा मिला करके, और जब आप ऑल टुगेदर का मतलब कहते हो तो कहता है कि कंप्लीट ग्रुप, यानी कि पूरा का पूरा ग्रुप। आपको यहाँ से एक एग्जाम्पल के तौर पर मैं समझाना चाहूँगा। एक छोटी सी बात मेरी याद रखना कि जब आप ऑल के बाद किसी भी तरह के एक एडजेक्टिव का यूज़ करते हो, ये पेपर में क्वेश्चन पूछा गया है तो बच्चों ने इसमें एरर फाइंड कर ली थी, but the fact was that there was no any error in that particular sentence. All के बाद आप एक कोई एडजेक्टिव जब यूज़ करोगे तो इसकी मीनिंग क्या होती है, कह रहे हैं कि कंप्लीट, पूरी तरह से, पूरी तरह से। मैं यहाँ पर हिंदी लिख देना चाहता हूँ ताकि, ताकि जो बच्चे इंग्लिश नहीं समझ पाते हैं, पूरी तरह से। पूरी तरह से का मतलब क्या है कि अगर कोई चीज़ कंप्लीटली, ध्यान से समझना, मैं वो सेंटेंस लिख रहा हूँ जो सेंटेंस पेपर में पूछा गया था कि, अ, the clothes are all wet. यहाँ पर सेंटेंस था the clothes are all wet, W E T, wet का मतलब होता है गीला, जो कि एक एडजेक्टिव होता है। तो बच्चों ने इस पार्ट में एरर फाइंड किया था, बट ऐसा है नहीं। रीजन ये कि अगर आप ऑल वेट कहते हो तो ऑल के बाद वेट क्या है, एडजेक्टिव, और इसकी मीनिंग क्या होती है, पूरी तरह से गीला, यानी कि जो कपड़े थे वो पूरी तरह से गीले थे। मैं कहूँ कि He is all handsome, यानी कि वो पूरी तरह से सुंदर है। इसका मतलब क्या है कि ऑल के बाद आप एक एडजेक्टिव का यूज कर सकते हो। तो सिमिलरली यहाँ पर मैं क्या कहना चाहूंगा, ऑल टुगेदर मतलब होता है, यहाँ पर मीन्स होना चाहिए, इसका मतलब एक कंप्लीट ग्रुप। मैं कहूँ कि एक ग्रुप है वो सब मिला करके ये काम करेंगे, यानी कि we, we can do this work all together, यानी सब मिला करके। और ऑल टुगेदर मतलब होता है एंटायर, पूरा का पूरा। So guys this is very easy for you and the most important word if affect and effect. बच्चों ध्यान रखना, अफेक्ट का मतलब होता है कि ये एक वर्ब है और इफेक्ट जो होता है that is a noun. Affect का अगर मतलब अगर आप मीनिंग निकालने की कोशिश करो तो अफेक्ट होता है कि किसी चीज को प्रभावित करना, इन्फ्लुएंस करना। हम कहते हैं don't smoke it may affect your body, तो मे के बाद तो एक वर्ब चाहिए, जबकि पेपर में क्वेश्चन क्या आता है, it may affect your body. हमें पता है कि मे के बाद अगर वर्ब चाहिए तो वर्ब अफेक्ट होता है, ना कि इफेक्ट होता है। Effect is a noun. मैं कहूं कि if you smoke then the effect of that smoking is going to be very dangerous. तो मैं क्या कहूंगा कि उस स्मोकिंग का जो इफेक्ट है, यानी कि we are just talking about noun. तो जहां पर नाउन की बात होगी, अगर आप हिंदी लिखना चाहते हो तो मेरी बातें ध्यान से सुनना, लिख सकते हो। अफेक्ट का मतलब होता है प्रभावित करना, this is an action, influence, while effect is result, what you get, यानी कि प्रभाव। What is the effect of, uh, this corona virus, what is the effect of COVID nineteen in our economy, हमारी इकोनॉमी में उसका क्या प्रभाव होगा, यानी कि we are just talking about the noun, we are talking about the result. But here if we talk about affect, मतलब ये कहता है कि प्रभावित करना, इन्फ्लुएंस करना, this is a verb. So guys आप कोशिश करो, एक एक सेंटेंस बनाने की कोशिश करो, कमेंट बॉक्स में डालो, मैं जरूर उसे सही करूंगा। देखो ये भी पेपर में पूछा गया है बेनिफैक्टर एंड बेनिफिशियरीज। बेनिफैक्टर का मतलब क्या होता है, बेनिफैक्टर्स गिव बेनिफिट्स। सपोज एक स्कूल है, उस स्कूल में किसी ने उस स्कूल को बहुत ही बेहतर बनाने के लिए किसी ने दो चार दस लाख रुपए दे दिए, तो जो देने वाला है बंदा, जो जिस पर्सन ने पैसे दिए वो है बेनिफैक्टर। लेकिन जिस स्कूल ने, जिस व्यक्ति ने उस लाभ को, उस प्रॉफिट को गेन किया, रिसीव किया, वो होता है बेनिफिशियरीज। से फॉर एग्जाम्पल, मैं, मैं अगर आपको नॉलेज दे रहा हूं तो मैं कौन हुआ, मैं नॉलेज देने वाला हूं, तो मैं हो गया बेनिफैक्टर। आप नॉलेज को रिसीव कर रहे हो तो जो रिसीवर होता है वो होता है बेनिफिशियरीज। तो बेनिफिशियरीज प्लूरल फॉर्म है, आप चाहो तो इसका सिंगुलर बना सकते हो बेनिफिशियरी, बहुत ही आसान है। एंड वंस अगेन ये भी क्वेश्चन पेपर में काफी बार पूछा गया, birth, B I R T H, बहुत ही ईजी है। चाइल्ड बेयरिंग, जब किसी बच्चे को जन्म दिया जाता है, जन्म की जब हम बात करते हैं तो वो होता है बर्थ। लेकिन ये जो है B E R T H, ये क्या बताता है, ये बताता है कि एक ऐसी जगह जहां पर आप रेस्ट कर सके हो। आप, आपने ट्रेन में बहुत बार ट्रेवल किया होगा, तो ट्रेन में आपने देखा होगा कि एक सोने की जगह होती है जहां पर हम जाकर के रेस्ट करते हैं। तो हम कहते हैं कि हाँ, upper berth, middle berth and lower berth. हम ऐसा बोलते हैं साइड बर्थ भी होता है, साइड अपर भी होता है, साइड लोअर भी होता है। तो वहां पर जो बर्थ की बात होगी वहां पर B E R T H की बात होगी। लेकिन जब जन्म लेने की बात होगी then we'll definitely talk about B I R T H. This is very easy guys.
B R E A C H, breach का मतलब होता है टू ब्रेक। कई बार आपने सुना होगा कि ब्रीचिंग ऑफ लॉ, किसी भी कानून को आपने तोड़ दिया। कहते हैं ना कि आपने वेब सीरीज देखते होगे, आप मूवीज देखते होगे, उसमें सब टाइटल्स भी आते होंगे। आपने जरूर देखा होगा कि हाँ, कई बार कैदी पकड़े जाते हैं तो पूछा जाता है कि किस बेसिस पर आपने मुझे, अ, अरेस्ट किया, तो कहते हैं कि हाँ, because you have just, uh, uh, breach the law, यानी कि आपने जो रूल है उसको आपने तोड़ा है। तो किसी चीज़ को, रूल को, किसी लॉ को तोड़ने के लिए ब्रीच का यूज़ करते हैं। और ब्रीच का मतलब होता है कि जो हॉर्स राइडर्स होते हैं, जो घोड़े पर सवार होकर के जो चलते हैं, वो चलते हैं जब, तो आपने देखा होगा कि वो पैरों में ना एक स्पेशल टाइप की, अ, एक चीज़ पहन रखे होते हैं जिससे वो उनको प्रोटेक्शन मिलता है, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर आइटम को हम कहते हैं ब्रीच, यानी कि पैरों में हॉर्स राइडर्स जो पहनते हैं दैट इज कॉल्ड ब्रीच। और ये होता है ब्रीच का मतलब to break a law, to break anything, not exactly we are just talking about only law और legal thing, we can just talk about anything, किसी भी चीज को तोड़ने के लिए। कैपिटल, कैपिटल का मतलब होता है C A P I T L, capital का मतलब आपने सुना होगा सिटी, राजधानी भी हम कहते हैं, और वेल्थ भी होता है, धन भी होता है, पैसा भी होता है। कि जब आपके पास बहुत ज्यादा वेल्थ है, यानी कि आपके पास a lot of capital, you are possessing a lot of capital. But यहां पर जब आप स्पेलिंग देखते हो कैपिटल, कैपिटल का मतलब होता है बिल्डिंग। एक होटल का नाम मैं बता रहा हूं जो कि रांची में है, जिसका नाम लिखा गया है कैपिटल हिल, तो आप बताओ कि वहां पर कैपिटल टी ओ एल होगा या कैपिटल टी ए एल, क्योंकि वो होटल का नाम है, यानी कि बिल्डिंग का नाम है। It means we are just talking about Capitol Hill, यानी कि वो क्या हो जाएगा, बिल्डिंग। आप किसी भी बिल्डिंग को देखो, आप कह सकते हो yes this is a capital T O L. तो गाइस बहुत आसान है, मुश्किल नहीं है। देखो ENGLISH से घबराओ मत, जितना ही आप इसे घबराओगे उतना ही आपको परेशान करेगा। आप सीरीज सारी देखते जाओ, जो भी सीरीज मैं लेकर के आ रहा हूं। ये देखो, ये क्वेश्चन सेंटेंस इंप्रूवमेंट में काफी बार पूछा गया है, कॉम्प्लीमेंट एंड कॉम्प्लीमेंट। देखो इसमें डिफरेंस क्या है, यहाँ पर ई है, यहाँ पर आई है। जब ई की बात करते हैं तो कहता है कि कोई भी दो चीज एक दूसरे के एग्जिस्टेंस तभी है जब दूसरा उसके साथ है। जैसे मैं कहूँ लॉक एंड की, तो लॉक का एग्जिस्टेंस कब है, जब की है। की का एग्जिस्टेंस कब है, जब लॉक है। मैं कहूँ कार एंड पेट्रोल, तो कार कब है, जब पेट्रोल है। पेट्रोल कब है, जब कार है। तो दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट हुए। तो यहाँ यानी कि क्या होता है कि टू मेक कंप्लीट और टू सप्लीमेंट, यानी कि एक दूसरे को कंप्लीट बनाना। But when we talk about compliment, L I, compliment का मतलब होता है कि प्रेज। आप कई बार बहुत अच्छे कपड़े पहन के जाते हो, वैसे तो सारे बच्चे पहनते हैं, जोक सपाट मैंने ऐसे कहा, डोंट टेक इट अदरवाइज। जब हम बहुत अच्छी चीजें पहन के जाते हैं तो कई बार हम कहते हैं आज मुझे कॉम्प्लीमेंट मिला, लोग कहते हैं वाह you are looking nice, you look good, you look smart. वहां पर हमें जो प्रेज, जो प्रशंसा मिलती है, that is called compliment, that is called C O M P L I M E N T, compliment. तो इन दोनों बातों में थोड़ा सा डिफरेंस आप रखोगे, जब भी कभी भी अगर फिल अप द ब्लैंक्स के लिए आएगा तो आप सेंस के अकॉर्डिंग वहां पर दोनों को ऑप्ट करोगे। कॉन्टिन्यूअल और एक वर्ड है continuous. This is very very easy and this is the most important one. Once again कॉन्टिन्यूअल का मतलब क्या होता है कि जब कोई चीज रुक रुक करके लगातार हो। जैसे सुबह मैं घर से निकल रहा हूँ क्लास लेने के लिए, बारिश हुई, मैं घर में आके बैठ गया, खिड़की से देखा बारिश बंद हो गई, मैं फिर से जाने की मैंने कोशिश की, फिर बाहर निकला, फिर बारिश हो गई, फिर मैं वापस आकर के बैठ गया, फिर मैंने खिड़की से झाँका, बारिश बंद हो गई, मैं फिर जा रहा हूँ, मैंने देखा फिर बारिश हो रही है, और ऐसे करते करते सुबह से शाम हो गई, यानी कि बारिश हो रही है, रुक रही है, हो रही है, रुक रही है। तो ये क्या है, ये कॉन्टिन्यूअल प्रोसेस है, यानी कि रुक रुक करके कोई चीज लगातार, तो यानी कि वो हम कहेंगे कॉन्टिन्यूअल। लेकिन ये क्या कहता है, कॉन्टिन्यूअस, बिना रुके, मतलब सुबह 10 बजे जो बारिश शुरू हुई वो रुक नहीं रही है और शाम को 6 बजे तक बारिश हुई, तो उसे हम कहते हैं कॉन्टिन्यूअस। तो जो अगर with a certain time interval अगर वो होता रहे रुक रुक करके, उसे हम कॉन्टिन्यूअल कहते हैं। एंड कॉन्टिन्यूअस क्या होगा कि जो बिना रुके हो। जैसे हम कहते हैं कि learning is a continuous process या learning is a continual process. आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर देना है, learning is a continual process और learning is a continuous process. मैं सबके कमेंट्स चेक करूंगा, you have to comment guys. The next one is cooperation. एक है कॉर्पोरेशन, बहुत आसान है। कोऑपरेशन का मतलब होता है कि किसी को सहयोग करना, किसी के साथ मिलकर के काम करना, और कॉर्पोरेशन का मतलब होता है कि एक ऑर्गेनाइजेशन, एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। जैसे हम कहते हैं कॉर्पोरेशन बैंक, तो कॉर्पोरेशन का मतलब क्या है कि एक ऑर्गेनाइजेशन। और कॉपरेशन की मैं बात करूं यानी कि मैं आपको कोऑपरेट करना चाहता हूं, कोऑपरेट यानी कि मैं आपको सहयोग देना चाहता हूं, आपके साथ मिलकर के काम करना चाहता हूं। तो गाइज आज ये 10 वर्ड्स सिर्फ मैं लेकर के आया हूं, क्योंकि धीरे-धीरे चीजों को हम करेंगे। देखो slow and steady always wins the race. हमें जहाज नहीं बनाना है, हमें ट्रेन नहीं बनाना है, हमें ट्रेन के माफिक नहीं दौड़ना है, हम धीरे-धीरे चलेंगे, लेकिन इतना परफेक्ट होकर के निकलेंगे कि ENGLISH के क्वेश्चन आने तो दो, एक सिंगल क्वेश्चन नहीं जाने देंगे गाइज। बस आप सारे लेक्चर सुनते रहो, सारे लेक्चर देखते रहो, और जो भी डाउट्स है आप अपने डाउट्स पूछते रहो। डोंट वरी गाइज, मैं यहाँ बैठा हूँ, मैं सारी चीज़ें आपको पढ़ा करके भेजूंगा गाइज, ठीक है। तो अगर वीडियो ये मेरी पसंद आई हो तो बच्चों लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। और जो क्वेश्चन मैंने पूछा है कमेंट बॉक्स में जरूर डालो। If you do have any, any doubt please raise your doubt. So thank you very much for listening to me guys. ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं अगले लेक्चर के साथ एक नई चीज के साथ। Thank you very much guys, thanks a lot.